ट्विटर पे टाइमलाइन स्क्रॉल करते करते कुछ ये चीज़ मुझे दिखी जो कि Roman Reigns के ट्विटर अकाउंट की है और ये इस पे कैप्शन है trust is completely D E A D to me और साथ में उन्होंने ये फ़ोटो भी लगाई हुई है। तो जब मैंने इसकी पोस्ट वाली डेट देखी तो ये पता चला कि ये फ़ोटो Roman Reigns ने तब पोस्ट करी थी जब सेथ रॉलिंस यानी कि शील्ड का ब्रेकअप हुआ था, जब सेथ रॉलिंस ने उनके ऊपर अटैक किया था। तो ये 2014 की उस टाइम की पिक्चर है। उस टाइम में वैसे मेरे पास तो कोई इंटरनेट का एक्सेस था नहीं, मेरे ख्याल से एक टू जी फ़ोन था जिसका कूपन स्क्रैच करके उस समय मोबाइल में रिचार्ज किया करते थे और फिर भी इंटरनेट तो नहीं चलता था, वो तो रिचार्ज वो तो कॉल पे बात होती थी और अगर इंटरनेट चला लिया उससे तो सारे <laughs> पैसे उड़ जाते थे। कौन कौन है वैसे उस ज़माने से? बहुत पुराने ज़माने की फ़ोटो दिखी तो सोचा आपको भी दिखा देता हूँ। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome है गाइस आपका Voice Of Wrestling के एक और नए एपिसोड में। संडे है आज और आज संडे के लिए मेरे पास आपके लिए ट्रीट है। पूरा डेडिकेटेड Roman Reigns के ऊपर ही एपिसोड आ चुका है Spotify के ऊपर। उनके स्पेशल कैरेक्टर के बारे में, ऐसा कैरेक्टर जो कि पहली बार शायद डब्ल्यू डब्ल्यू में कोई प्ले करने वाला है अब जब Roman Reigns का रिटर्न होगा। हमने बहुत सारी भाई पूरा पच्चीस तीस मिनट का एपिसोड है, कुछ ज़्यादा नहीं बोलूंगा मैं, बस डिस्क्रिप्शन में पहले लिंक है, जाके सुन लेना आराम से, मस्त आपकी प्रिपरेशन भी हो जाएगी, आपकी प्रिपरेशन Roman Reigns के रिटर्न के लिए। बाकी वीडियो के एंड में स्क्रीन पर तो देखता ही है, टैप करके भी सुन सकते हो, मजा आ जाएगा आपको पच्चीस तीस मिनट में। हम सबसे पहले बात करते हैं BROCK LESNAR के बारे में। तो सबसे पहले ही आपको एक डिस्क्लेमर दे देता हूं या फिर इसके बारे में जो भी है पहले से आगाह कर देता हूं कि ऐसा होने का चांस बिल्कुल ही खत्म है, लेकिन फिर भी आपको बता रहा हूं क्योंकि बहुत कुछ इंटरेस्टिंग है ये। BROCK LESNAR अगर आके डेमियन प्रीस्ट के ऊपर अटैक करें और सीधा उनको चैलेंज करें वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के लिए, जैसे मैंने बोला भाई इस चीज़ को सीरियसली ज़्यादा लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन जैसे BROCK LESNAR को डिफरेंट एंगल्स में एक्सपेक्ट किया जा रहा है, जैसे जॉन सीना को भी कह रहे हैं कि उनकी भी जो चैंपियनशिप है वो उनके इस रेन में आ सकती है, मैंने उसको डिस्कस भी किया अपने एक वीडियो में। तो वही सेम चीज़ BROCK LESNAR के साथ भी जा सकती है क्योंकि उनका करियर भी तो खत्म होने के टाइम पर ही है और इससे BROCK LESNAR ना सिर्फ टाइटल पिक्चर में आएंगे बल्कि डेमियन प्रीस्ट जिनको शायद और बड़े अपोनेंट्स की जरूरत है, जितना अच्छे से वो अपने आप को स्टैब्लिश कर रहे हैं, तो BROCK LESNAR के साथ उनको एक फ्यूड देने से इवेंचुअली जाए जिसमें शायद BROCK LESNAR जीतें, डेमियन प्रीस्ट को भी फायदा होगा। और फिर इससे क्या होगा, गुंथर और BROCK LESNAR का मैच डब्ल्यू डब्ल्यू एक चैंपियनशिप के लिए बना सकती है। और अगर गुंथर का सेक्रीफाइस होना हो भी रहा है इस चैंपियनशिप मैच में जो कि उनका नेक्स्ट है, तो शायद बड़ी स्टेज पर BROCK LESNAR के साथ उनको मैच मिलेगा एंड then शायद वहां पर वो चीज़ अचीव कर सकते हैं। देखो ये बिल्कुल हवाई तीर है जो कि इंटरनेट पर चला है, लेकिन क्योंकि इसके पीछे पूरा लॉजिक लग रहा है, अगर स्टोरी लाइन के हिसाब से देखिए, डेमियन प्रीस्ट के हिसाब से भी, ब्रॉक के हिसाब से भी, गुंथर के हिसाब से भी, तो मैंने सोचा अच्छा आइडिया तो आपके साथ शेयर कर ही देते हैं। लेकिन इसको रियलिटी में होने की ज़्यादा उम्मीद मत रखना, चांस रखना है तो zero point zero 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 one percent आप रख सकते हो। सेथ सॉरी सोलो सिकोवा और Roman Reigns की बात करते हैं जरा, और आने वाले टाइम में तो हो सकता है इसकी और बात करेंगे हम। तो अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पे सोलो सिकोवा ने डब्ल्यू डब्ल्यू ऑन फॉक्स का ये जो इन पोस्ट है उसको शेयर किया है और इस पोस्ट में Roman Reigns tribal heir call कर रहे हैं, जो कि उन्होंने I think पहली बार किया था सोलो सिकोवा को, और बोलते हैं कि यही बंदा नेक्स्ट ट्राइबल चीफ है। और उसी के जवाब में, मतलब उसी को कोट करते हुए, कैप्शन करते हुए लिखते हैं it was meant to be, यानी कि खुद Roman Reigns ने ही तो बोला था। अब मैं जब वो टाइम याद कर रहा हूँ सोच रहा हूँ हाँ यार रोमन ने ही तो बोला था, तो क्या दिक्कत है सोलो सिकोवा का ट्राइबल चीफ बन गया। बट प्रॉब्लम ये है कि वो Roman Reigns को अपने आप से नीचे रख रहा है, ये गलती हो गई बस। बाकी एंड में तो Roman Reigns ने बोला ही था कि सोलो सिकोवा ही नेक्स्ट ट्राइबल चीफ बनेगा, लेकिन ट्राइबल चीफ को पहले जाने तो दो। अभी ये स्टोरी कितनी इंटरेस्टिंग होने वाली है, ज़्यादा उसके ऊपर बात करेंगे नहीं। और मैं तो यही सोच रहा हूँ कि सोलो सिकोवा के लिए भी मुझे बुरा लगने वाला है जब शायद Roman Reigns वापस आएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं बॉबी लैशली के बारे में। तो मैं तो भूल ही गया था कि बॉबी लैशली है भी डब्ल्यू डब्ल्यू में। अभी जब मैंने ये चीज़ देखी तो मेरे को लगा अरे बॉबी लैशली रिलीज तो नहीं होगा, फिर याद आ नहीं रिलीज तो नहीं हुए। अपनी फैमिली की उन्होंने पिक्चर पोस्ट की है और भाई यहाँ पे आप बॉबी लैशली के बच्चों को देखो ज़रा, उनकी बेटी और उनके सन को, दोनों की स्माइल बिल्कुल सेम है बॉबी लैशली के जैसी। हंसना तो बिल्कुल मतलब ऐसा लग रहा है पिताजी के ऊपर ही गया हुआ है इनका। और कैप्शन में वही अपनी फैमिली की बात कर रहे हैं, उनको प्रोवाइड करने की बात कर रहे हैं, कैसे मतलब वही फैमिली को ही अपने अप्रिशिएट कर रहे हैं, अपने पूरे फैमिली टाइम को ही वो एंजॉय कर रहे हैं। अब मैं तो ये सोच रहा हूँ कि हम हम कब इंजॉय करेंगे वो वाला टाइम सोचे जब बॉबी लैशली चैंपियन थे, डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियनशिप उनके पास थी और ड्रू मैकेंटायर वाली फ्यूड वो कैसे बिल्कुल ही एक फ्रेश फील दे रही थी। वो तो कोविड के टाइम की वजह से हम कह सकते थोड़ी बैड मेमोरीज हैं, लेकिन उस टाइम पर भी एकदम से दो हम कह सकते हैं नए किस्म के बंदे ही आ गए थे अचानक मेन इवेंट में। वैसे तो पुराने ही है, बॉबी लैशली तो बहुत ही पुराने, लेकिन नए डब्ल्यू डब्ल्यू के टाइम के हिसाब से मैं बोल रहा हूँ। अब पता नहीं बॉबी लैशली के वैसे दिन कब आएंगे। एक बहुत अलग एलिमेंट वो ऐड करते थे, बट डब्ल्यू डब्ल्यू पता नहीं उनके साथ क्या कर देती है, अचानक से गाड़ी अच्छी चलती है फिर पता नहीं क्या हो जाता है उनके साथ। नेक्स्ट बात करते हैं Jinder Mahal Raj Dhesi के बारे में। तो भाई जी सी डब्ल्यू के शो में एक बार फिर से इनकी अपीयरेंस हुई है और आज इन्होंने सिर्फ मार पिटाई नहीं करी, इन्होंने कुछ बातचीत भी करी है। तो इस प्रोमो में जिंदर ने वो वो बातें बोली हैं जो कि मुझे लग रहा है कि शायद वो बोलना चाहते थे अपने डब्ल्यू डब्ल्यू के प्रोमोज में भी। बहुत सारे उन्होंने जो वर्ड्स हैं उल्टे सीधे वाले वो भी यूज़ किए हैं यहाँ पे। और जी सी डब्ल्यू के बारे में बोलते हैं कि क्या है, सब लोग मैरिजुआना ही यहाँ पे जो है फूक रहे हैं, वो जो चीज़ है आपको पता है चलती है अमेरिका में बहुत ज़्यादा। एंड साथ में वो मैट कार्डोना जो कि जनरल मैनेजर कह रहे हैं मैं बहुत सेल्फिश बंदा हूँ, मेरे को तेरे से ही फर्क नहीं पड़ता तू क्या सोच रहा है। और बाकी जो क्लीवलैंड है, जो क्लीवलैंड वाला वीकेंड समर स्लैम वाला होने वाला है, इसी मतलब इस समर स्लैम में नहीं, आ, जब कोई इतना बड़ा डब्ल्यू डब्ल्यू का शो होता है तो उसके अराउंड में बहुत सारे और रेसलिंग इवेंट होते हैं ताकि डब्ल्यू डब्ल्यू की ऑडियंस से वो भी थोड़ा बहुत कैपिटलाइज कर सके। तो इनका मैच भी जो है ऑफिशियल बन चुका है। तो जिंदर तो अभी फिलहाल मस्त तरीके से अपना इंडी में पूरी तैयारी के साथ आ चुके हैं। और ये ग्राफिक देखो भाई, अब पहले तो इसकी सुंदरता देख के ही मैं, मेरा जो मन है वो प्रफुल्लित हो गया। और इसमें पूरा जो टूर है Jinder Mahal का अनहिंडर्ड टूर करके उन्होंने लिखा है और पूरी लिस्ट देख सकते हो आप। मैंने वो इंटरव्यू में जो जिंदर ने बोला था कि मैं बहुत सारे अपने कैलेंडर्स की डेट के लिए बुक हो चुका हूँ, वो किसकी बात कर रहे थे यहाँ से पता चलता है भाई। देखो तो अलग अलग शो में, डिफरेंट डिफरेंट शोज़ के अंदर, अलग अलग शोज़ में, अलग अलग जगह में जाके जिंदर अपीयरेंसेस करने वाले हैं अपनी। और ये मुझे मुस्तफ़ा अली के बाद पहली बार ऐसा लग रहा है कोई बंदा बहुत अच्छी तरीके से अपने डब्ल्यू डब्ल्यू रिलीज़ को ट्रीट कर रहा है खुद के लिए, क्योंकि मुस्तफ़ा अली ने भी वो बहुत बढ़िया काम किया। अब ऐसा लग रहा है जिंदर भी वो काम कर रहे हैं। मुस्तफ़ा अली की बात चल रही है भाई, तो आज के टी एन ए Slammiversary की बात कर लेता हूँ। मैंने अभी इवेंट देखा नहीं है पूरा, पहले इसको अच्छे से देखूंगा क्योंकि बहुत कुछ और मैं पूरा इवेंट ही देखना चाहता हूँ, जितनी इसकी पूरी लेंथ है सब कुछ। तो रिकॉर्ड बना दिया इन्होंने भाई। अब लास्ट पूरे डेकेड में ये सबसे हाईएस्ट अटेंड किया जाने वाला, सबसे ज़्यादा अटेंडेंस वाला टीएनए का इवेंट बन चुका है। और इससे मैं बोलूँगा डब्ल्यू डब्ल्यू और टीएनए की जो पार्टनरशिप है उसका भी बहुत बेनिफिट हुआ। और वैसे भी टीएनए क्योंकि इन्होंने इसको रीब्रांड कर दिया था तो वैसे ही बहुत सारे लोगों का इससे कनेक्शन बन गया था। शायद हो सकता है व्हाट्सएप चैनल पे या फिर इंस्टाग्राम पे कहीं तो मैं शेयर करूँगा, क्योंकि अब तो वैसे लेट हो गया क्योंकि स्लैमिवर्सरी आज ही हुई है, देखी नहीं है मैंने, बट डेफिनेटली अब मैं कैचअप कर रहा हूँ पूरा और धीरे धीरे टीएनए के बारे में भी आपको सब कुछ बताऊंगा मैं। एक ट्वीट वायरल हो रहा है कोडी रोड्स को लेके। अब आपके जो इमोशंस हैं वो ऐसे जाके फिर ऐसे जाएंगे, फिर ऐसे जाके फिर ऐसे आएंगे। ये ट्वीट के अंदर लिखा जाता है कि जब तुम 800 डॉलर पे करो दो समर स्लैम के टिकट्स के लिए और तुमको ये पता चले कि कोडी रोड्स और सोलो सिकोवा का मैच मेन इवेंट करने वाला है, जहाँ पे <laughs> कोडी रोड्स का वो जो सैड रिएक्शन आता है रेसलमेनिया 39 के बाद उसकी पिक्चर है। मतलब यहाँ से ये बोला जा रहा है ये कोई मैच है जो कि समर स्लैम के लिए बनाया जा रहा है। और यहाँ पे जो थोड़ी सी नेगेटिविटी है वो कोडी रोड्स के अराउंड भी फैल, थोड़ी सी क्या काफ़ी हद तक फैली हुई है। क्या ही इस बंदे ने चैंपियनशिप जीतने के बाद किया। तो एक तो ये साइड है। अब अगर आपका इमोशन ऐसा था या फिर ऐसा था तो उसमें चेंज होने वाला है, क्योंकि मेल्जर ने एक एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट दिया। वैसे ऐसा ये पहले भी बोल चुके हैं, बट आज हम इसको थोड़ा सा एनालिसिस भी करने वाले हैं। वो ये बोलते हैं कि जॉन सीना से बेटर ड्रॉ है कोडी रोड्स। उन्होंने यहाँ पर अटेंडेंस की बात करी, गेट्स की बात करी, मर्चेंडाइज सेल करने की बात करी, कौन डब्ल्यू डब्ल्यू की हाइप को जो है इस तरीके से लेके चल रहा है। उन्होंने बोला हर मामले में जॉन सीना से बेटर हैं कोडी रोड्स। अब मैं आपको एक बहुत डिफरेंट चीज़ समझाता हूँ कोडी रोड्स के बारे में। जब इनके टेलीविजन पर जो प्रोग्रामिंग है उसकी बात हो रही है तो भले ही कोडी रोड्स को लोग फीका बोलें, लेकिन अगर आप वैसे देखोगे ना, स्पेशली अमेरिका के अंदर ये बात हो रही है क्योंकि ज़्यादा वहीं पर ही ट्रैवल करते हैं, या अगर ओवरसीज़ भी जा रहे हैं तो जहाँ जहाँ भी, कोडी रोड्स को लेके एक अलग ही टाइप की फ़ैन फॉलोइंग है। मतलब उनको देखने के लिए, उनसे हाथ मिलाने के लिए, उनकी मर्चेंडाइज लेने के लिए, उनके ऑटोग्राफ के लिए कुछ अलग ही है। और ये रिसेंट टाइम में सुपरस्टार्स के साथ ज़्यादा होता नहीं है। तो ये मेरे को थोड़ा समझ में नहीं आ रहा कि जब ऑन स्क्रीन या फिर ग्लोबली बात होती है तो भले ही कोडी रोड्स के चीज़ें अगेंस्ट हैं, लेकिन जब ग्राउंड लेवल पे चीज़ें हो रही हैं तो उसमें कोडी रोड्स का सिक्का चल रहा है। और इस बात को डब्ल्यू डब्ल्यू ऐसे ही इग्नोर नहीं कर सकती कि भाई अगर ये साइड नहीं हो रही तो वो साइड हो रही है। कुछ कुछ वैसा ही है कि जैसे टीवी पे तो रेटिंग्स नहीं आ रही, लेकिन वैसे शोज या मर्चेंडाइज बहुत अच्छी तरीके से बिक रही है। अब मैं इसमें सारा वैसे सही बताऊं, क्रेडिट कोडी रोड्स को भी नहीं दूंगा, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू का जो ज़माना है वो भी चेंज हो चुका है। वो जॉन सीना का टाइम अलग था, इवन वो दो वाला Roman Reigns BROCK LESNAR वाला टाइम भी अलग था। हर तरीके से देखा जा सकता है, लेकिन बहुत ये सही चीज़ है जो कि कोडी रोड्स के फेवर में जाती है। अब आप बताओ इसके ऊपर आपका क्या टेक है, कुछ कहना चाहोगे अगर आप? बट ये तो डेफिनेटली बोला जा सकता है कि स्टोरी लाइन के हिसाब से काम वैसा नहीं हुआ कोडी रोड्स के साथ अब तक जैसा कि शायद फैंस ने एक्सपेक्ट किया था, स्पेशली Roman Reigns को हराने के बाद। ये पिक्चर साइड बाय साइड देखो भाई, बहुत ही कहाँ कहाँ से ऐसे ट्वीट बनाते हैं लोग। ये पुरानी स्टोन कोल्ड की है फोटो एटीट्यूड एरा के टाइम की, और वही फिर डोनाल्ड ट्रंप की है। तो ये आपको इंसिडेंट मैंने बताया ही था, तो बस ज़्यादा कुछ नहीं, वो क्रिएटिव लगा मुझे तो शेयर कर दिया। बट डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ जो उनका रिलेशन है उसको कैसे डब्ल्यू डब्ल्यू में जो ऑलरेडी एक चीज़ हो गई है उसके साथ लिंक किया गया है। जॉन सीना रेसलमेनिया का उनका मैच, और क्या ये वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए हो सकता है, जो कि आपको पता है इस समय जॉन सीना को सब लोग देखना चाहते हैं, 17 टाइम वर्ल्ड चैंपियन। तो इसके और जो ऑड्स जो रिलीज़ हुए हैं वो तो एटलीस्ट ये बताते हैं, ज़्यादा चांसेस यही है कि रेसलमेनिया का जो मैच होगा उसमें जॉन सीना के मैच में वर्ल्ड चैंपियनशिप इन्वॉल्व होगी। और अगर ऐसा हो रहा है तो फिर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि डब्ल्यू डब्ल्यू मौके पे चौका मारेगी और शायद जो सत्रहवीं बार चैंपियन है जॉन सीना वो बन जाए। देखो है तो ये ऑड्स ही, ये कभी भी चेंज हो जाते हैं, कुछ भी उलट पुलट हो जाती है इसमें, बट इस चीज़ के भी ऑड्स आ रहे हैं कि जॉन सीना के मैच तो छोड़ो, क्या मैच में वर्ल्ड चैंपियनशिप भी हो गया नहीं तो सोचो क्या क्या मस्त चीज़ होने वाली है। 2025 साल मुझे लगता है शायद डब्ल्यू डब्ल्यू का अब तक का बेस्ट होने वाला है, पिछले काफ़ी साल, सालों की जो हम बात कर रहे हैं। 2024 को भी बोला गया था, लेकिन 2025 शायद ऐसा लग रहा है उसको भी टॉप कर सकता है। तो बोला है मैंने भाई चिपके रहो, स्टोरी लाइन ऐसी फॉलो करो, वरना बाद में जाके फिर समझ में नहीं आएगा कुछ। आज की next final story the Rock के बारे में है। इसको भी जैसे मैंने शुरुआत में बोला था BROCK LESNAR वाली स्टोरी की तरह ही लेना, बस है कि आइडिया है कि क्या रॉक समर स्लैम में आ सकते हैं। अब देखो उनकी शेड्यूल अपीयरेंस की बात तो साइड में ही रखें क्योंकि वो तो उसके बारे में क्लैरिटी मिलती नहीं है। हाँ सुना एक पॉइंट पे यही था कि समर स्लैम के बाद जो है अपने आप को फ्री कर सकते हैं रॉक डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए, लेकिन वो जो एक आइडिया है कि अगर Roman Reigns को डब्ल्यू डब्ल्यू नहीं लेके आ रही समर स्लैम में तो क्या रॉक आ सकते हैं समर स्लैम में, क्योंकि फिर वो भी वो क्योंकि जब वो गए थे डब्ल्यू डब्ल्यू से तो हमने यही तो बोला था कि कोडी रोड्स से उन्होंने बोला है कि जब मैं आऊँगा तो तेरे से ही उलझूंगा, और हमने समर स्लैम की डेट ही अपने दिमाग में सेट की थी क्योंकि क्लीवलैंड वाला शो है। बट अब चीज़ें उस बारे में कोई बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि सारा फोकस Roman Reigns के ऊपर है। तो क्या पता सरप्राइज कुछ ऐसे भी दिखाया जा सकता है कि Roman Reigns अभी तुम थोड़ा रुको और सब्र करो, स्पेशली उनके फैंस तुम रुको और सब्र करो, एंड The Rock को उस चीज़ के लिए लेके आया जाए ताकि वो एक सरप्राइज एलिमेंट वाली चीज़ भी डब्ल्यू डब्ल्यू अचीव कर सके। मेरे को थोड़ा इसके ऊपर कम भरोसा है। बाकी Roman Reigns के ऊपर जो डेडिकेटेड एपिसोड आया स्क्रीन पर दिख रहा होगा, इसको जाके सुन लेना भाई, बता रहा हूँ सुन लो, मजा आएगा आपको सुन के। ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक जरूर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो ऐसी और मस्त वीडियोस के लिए, और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।